Hello friends, this is S.P.Singh and welcome to Smarter EveryDay. Friends, आज हम डिस्कस करेंगे ये जो पेडागॉजी ऑफ सोशल साइंस का क्वेश्चन पेपर है B.Ed Part-01 का 2019 का, इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करेंगे। देखिए, पूरा क्वेश्चन पेपर एक बार में सॉल्व करना तो इम्पॉसिबल है क्योंकि बहुत बड़ा क्वेश्चन पेपर होता है और इसमें कुछ क्वेश्चंस लॉन्ग होते हैं, कुछ शॉर्ट होते हैं, तो एक एक या दो दो क्वेश्चन करके हम सॉल्व करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बीएड कर रहे हैं तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि बीएड की हर इन्फॉर्मेशन इस चैनल पर उपलब्ध है। और पूरे क्वेश्चन पेपर को हम बहुत ही डीपली सॉल्व करेंगे, ठीक है। और नेक्स्ट पार्ट, इसका नेक्स्ट क्वेश्चन या नेक्स्ट वीडियो के लिए आप बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। तो देखिए, हमारे सामने क्वेश्चन पेपर है पेडागॉजी ऑफ सोशल साइंस, ठीक है। अगर आपके पास बीएड में ये सब्जेक्ट होगा पेडागॉजी ऑफ सोशल साइंस, तो आप जो है इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनसे आप परिचित होंगे। देखिए, क्वेश्चन पेपर है ना आपके सामने 995 और B.Ed Part-01 examination 2019 new course, optional paper होता है आपका, पेपर फोर्थ एंड फिफ्थ, ये आपका फोर्थ या फिफ्थ पेपर होगा अकॉर्डिंग टू योर सब्जेक्ट। तो मैं दिखा देता हूँ, पूरा क्वेश्चन पेपर है। देखिए, इसमें सेक्शन एक खंड आ, तो हम स्टार्टिंग से सॉल्व करेंगे पूरे क्वेश्चन पेपर को। ये क्वेश्चन पेपर है। अब देखिए, इसमें जैसे सबसे पहले कौन सा क्वेश्चन है हम उसी को सॉल्व करेंगे क्योंकि पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे। पहला क्वेश्चन पेपर, पहला क्वेश्चन है हमारा पेपर में, नागरिक शास्त्र के सामाजिक विज्ञान में सम्मिलित किए जाने के औचित्य का वर्णन कीजिए। यानी कि नागरिक शास्त्र के सामाजिक विज्ञान में, सामाजिक विज्ञान में यानी सोशल, अ, साइंस में जो नागरिक शास्त्र का क्या, अ, मतलब जो है उसका क्या आवश्यकता है उसकी, यही इसमें बताना है, ठीक है। तो आज हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ओके। तो ये क्वेश्चन आपका 4 नंबर में पूछा गया है। देखिए यहाँ पे लिखा होगा, अ, ये देखिए, अ, सेक्शन ए, सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, प्रत्येक प्रश्न 4 अंकों का है। ये क्वेश्चन आपका 4 नंबर का है और 4 नंबर में इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करते हैं। तो चलिए देखिए, ठीक है, ये क्वेश्चन पेपर हो गया। अब हम इसको सॉल्व करेंगे। ये हमारे सामने बुक है। तो फ्रेंड्स देखिए, सामाजिक अध्ययन में नागरिक शास्त्र की आवश्यकता क्या है। देखिए, विद्यालय में सामाजिक अध्ययन के शिक्षण हेतु नागरिक शास्त्र की आवश्यकता को निम्न बिंदुओं के आधार पर स्पष्ट किया जा सकता है। क्या क्या है? सफल एवं सुखमय जीवन के लिए, अधिकार व कर्तव्यों का ज्ञान देने हेतु, जनतंत्र की सफलता के लिए, आदर्श नेतृत्व के लिए, शासन व्यवस्था का ज्ञान और छात्रों के लिए उपयोगी। फ्रेंड्स देखिए, क्वेश्चन को बहुत डीपली समझ लीजिए, बस एक बार समझना है, रटना नहीं है। अगर आप वीडियो से आपको हेल्प मिलती है और आपका पूरा क्वेश्चन इस प्रकार से सॉल्व चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताएँ। सफल एवं सुखमय जीवन के लिए, जीवन एक कला है, सभी व्यक्ति इस कला से परिचित नहीं होते हैं। जो इस कला से परिचय प्राप्त करना चाहते हैं उनके लिए नागरिक शास्त्र का अध्ययन करना आवश्यक हो जाता है। सुंदर जीवन प्रेम, सहयोग, सहानुभूति तथा सहिष्णुता जैसी भावनाओं पर निर्भर करता है।
अधिकार व कर्तव्यों का ज्ञान देने हेतु। अधिकार तथा कर्तव्यों का ज्ञान जनसाधारण को केवल नागरिक शास्त्र से ही प्राप्त हो सकता है। नागरिक शास्त्र के अध्ययन द्वारा जहाँ जनसाधारण को अपने अधिकारों का ज्ञान होता है, वहीं उसे यह भी ध्यान रहता है कि वह वांछित कर्तव्यों का पालन कर रहा है अथवा नहीं। थर्ड नंबर हेडिंग है जनतंत्र की सफलता के लिए। हमारे देश में प्रजातंत्र है। प्रजातंत्र की सफलता के लिए नागरिकों में कुछ गुणों का होना आवश्यक है। जनतंत्र तभी सफल हो सकता है जब वहाँ के नागरिक सुनागरिक हों। नागरिक शास्त्र ही एकमात्र ऐसा शास्त्र है जो दूसरे नागरिकों को सुनागरिक बना सकता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं कि जनतंत्र की सफलता के लिए नागरिकों को नागरिक शास्त्र का अध्ययन अवश्य कराना चाहिए। फिर है आदर्श नेतृत्व के लिए। जनतंत्रात्मक शासन व्यवस्था के अंतर्गत जनता का प्रभुत्व होता है, जनता ही मतदाता है, मतदाताओं पर देश का भाग्य निर्भर है। मतदाताओं के मत उन नेताओं पर निर्भर हैं जो मतदाताओं को प्रभावित करते हैं। कभी-कभी कुछ नेता स्वार्थी स्वार्थों के वशीभूत होकर मतदाताओं को भ्रमित कर देते हैं। इसका प्रभाव इस संपूर्ण राष्ट्र पर पड़ता है। इसलिए ऐसे नेताओं का जन्म केवल नागरिक शास्त्र के द्वारा ही हो सकता है। इसलिए नागरिक शास्त्र को सामाजिक विषय में सम्मिलित किया गया है। ठीक है, तो ये यहाँ तक पॉइंट क्लियर हुआ। नेक्स्ट है शासन व्यवस्था का ज्ञान। प्रजातांत्रिक शासन व्यवस्था में प्रत्येक नागरिक को अपने देश की शासन व्यवस्था का ज्ञान होना आवश्यक है, क्योंकि यह कहा नहीं जा सकता कि व्यक्ति कब किसी प्रतिष्ठित एवं उत्तरदायित्व पूर्ण स्थान पर पहुँच जाए। ऐसे स्थान पर व्यक्ति तभी सफल हो सकता है जब उसे शासन व्यवस्था का ज्ञान होगा। बालक को देश की शासन व्यवस्था का ज्ञान कराने के लिए नागरिक शास्त्र को सामाजिक विज्ञान के पाठ्यक्रम का एक महत्वपूर्ण अंग बताया गया है। इसके बाद छात्रों के लिए उपयोगी। नागरिक शास्त्र का अध्ययन छात्रों के लिए महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज का छात्र आने वाले कल का नागरिक है। आज के छात्र कल के राष्ट्र निर्माता, समाज सुधारक, अर्थशास्त्री, शासक व राजनीतिज्ञ होते हैं, है ना। अतः आज के छात्रों की नागरिक शास्त्र का अध्ययन परमावश्यक है, जिससे वे नागरिक शास्त्र का ज्ञान अच्छे ढंग से प्राप्त कर सकें और अपने राष्ट्र की सेवा करके उसे उन्नति के पथ पर ले जाएं, साथ ही लोकतंत्र को सफल बना सकें। सो फ्रेंड्स, ये था हमारा चार नंबर में क्वेश्चन था और इसको आप थोड़ा सा ज़्यादा नहीं सॉल्व कर सकते और बीएड का एग्जाम दे रहे हैं तो क्वेश्चन को बड़ा ही करके लिखना है।
और तो ये एक एक क्वेश्चन था, ठीक है। और ये एक क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करके ये जानना चाह रहे हैं कि क्या आप पूरा क्वेश्चन पेपर सॉल्व चाहते हैं। अगर चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और कमेंट में मुझे यस ज़रूर लिखें। और सो फ्रेंड्स, इसके बाद इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन पेपर में, इसके बाद अगला क्वेश्चन होगा हमारा सामाजिक विज्ञान शिक्षण में विधियों की आवश्यकता और अध्यापक शिक्षा में पाठ नियोजन का महत्व। इन सब क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। उपचारात्मक शिक्षण क्या है, भूगोल के अध्ययन क्षेत्र का वर्णन क्या है, मुगलकालीन इतिहास के शिक्षण में सहायता सामग्री के रूप में एक टाइम स्केल का निर्माण कीजिए। तो ये देखिए पूरा क्वेश्चन पेपर, ठीक है। हम इसको धीरे धीरे करके सॉल्व करेंगे, ठीक है। जो सेक्शन सी होता है बारह नंबर में होता है, ये थोड़ा लॉन्ग होगा। सो अगर आप चाहते हैं कि सारी वीडियो आपको प्रोवाइड हो तो वीडियो को लाइक और कमेंट करके जरूर जाएं। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।